हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सीमा और आपको स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं लेके आई हूं और एक new recipe friends, makhana raita. ये बनाना बहुत इजी है और खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होता है फ्रेंड्स। आप लोगों तो बहुत तरीका से रायता बना के खाए होंगे, बहुत तरीका का, लेकिन इस तरीका से एक बार मखाना का रायता बना के खाइए, सच में बहुत ही टेस्टी लगता है और बनाना बहुत ही आसान है और बिल्कुल कम समय में बन जाएगी, सिर्फ पाँच मिनट में ही तैयार हो जाएगी और एकदम हेल्दी तरीका से बनाएंगे फ्रेंड्स। और ऐसे तो मखाना बहुत ही हेल्दी रहता है, सबको पता है शरीर के लिए कितना फायदेमंद होता है मखाना। तो आज मखाना का रायता बनाएंगे फ्रेंड्स। अगर मेरा रेसिपी आप लोगों को अच्छा लगे तो please like, comment and subscribe करना बिल्कुल भी ना भूले। वीडियो को फुल वॉच करिए फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो पहले ना मखाना को रोस्ट करेंगे हल्का, तो इसलिए मैंने पैन चढ़ा दिया गैस पे और उसके बाद ना इसमें एक कटोरी डालेंगे मखाना। तो ये देखिए मखाना डाल दिया और उसके बाद ना एकदम लो फ्लेम में उसको रोस्ट करेंगे। तो इस तरीके से हाई फ्लेम में बिल्कुल भी रोस्ट नहीं करना फ्रेंड्स, और एकदम लो फ्लेम रखेंगे। तो इस तरीके से चलाते जाइए, बस एक मिनट में ही ये तैयार हो जाएगी, बस रोस्ट हो जाएगी फ्रेंड्स। तो हल्का हल्का चलाते जाइए और बहुत ही टेस्टी लगता है, एक बार बना के खाइए सच में। अभी तो गर्मी का समय चल रहा है तो इस तरीके से ना रायता बना के आप व्रत में भी खा सकते हो, बहुत ही अच्छा लगता है। मखाना तो ऐसे व्रत में ही ज़्यादा किया जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, तो आ, ये ना रोस्ट हो चुका है। तो एक ना मैं चेक करके दिखाऊंगी, ये देखिए तो आसानी से ये टूट जा रहा है, तो इसका मतलब ना ये अच्छा से रोस्ट हो चुका है। बस अभी गैस का फ्लेम ऑफ करके ना उसको रखेंगे साइड में। तो इधर देखिए फ्रेंड्स, मैंने ना दो कप दही लिया है और दही ना गाढ़ा होना चाहिए और पतला दही में अच्छा नहीं बनेगा। तो ये देखिए मैंने गाढ़ा दही लिया है और ज़्यादा गाढ़ा होगा ना तो इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो दही ना बहुत ही गाढ़ा लग रहा है तो इसलिए ना मैं थोड़ा पानी डालूंगी इसमें। तो ये ना घर का दही है और दही ना ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। और आपको ना आपको लग रहा है ज़्यादा खट्टा दही है तो इसमें ना आप हल्का चीनी भी मिला सकते हो। तो ये ना मेरा फ्रेश दही है, ज़्यादा खट्टा नहीं है। तो देखिए मैंने थोड़ा सा पानी डाला हाफ कप करीब और अच्छा से फिर से ना मिक्स करेंगे। तो ये दही मैंने अच्छा से मिक्स कर दिया। तो इसमें ना कुछ मसाला वगैरह ऐड करेंगे फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ना नमक डाला स्वाद अनुযাयी, सफ़ेद जो नमक होता है नॉर्मल वाला, आप ना इसमें सिंधा नमक डाल सकते हो, व्रत के लिए आप ना बना रहे हो तो सिंधा नमक यूज करिए। और उसके बाद ना हाफ चम्मच काली मिर्ची का पाउडर और ये थोड़ा सा मैंने डाला है चिली फ्लेक्स और दो मैंने रेड सॉरी ग्रीन चिली को ना चप करके लिया है और ये ना काला नमक, और काला नमक ना मैंने थोड़ा भर के लिया है ज़्यादा क्वांटिटी में। तो उसके बाद ना इसमें जाएगी रोस्टेड वाला जीरा पाउडर और ये देखिए पुदीना जो ड्राई पुदीना का पाउडर लिया है। तो आप ना इसमें हरा वाला पुदीना भी मिला सकते हो, फ्रेश पुदीना है तो। और उसके बाद ना मैंने थोड़ा सा इसमें डाल दिया कटा हुआ धनिया पत्ता। और आपका पास ना फ्रेश पुदीना नहीं है तो आप ना जो पुदीना पाउडर भी इसमें मिला सकते हो, जैसे मैंने डाला है। और आपको आपका पास ना पुदीना का पत्ता है तो फ्रेश वाला इसमें कट करके डाल सकते हो, उसी से भी बहुत ही अच्छा लगता है। पुदीना का फ्लेवर इसमें होना ज़रूरी है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो उसके बाद ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने डाल दिया मखाना। बस बहुत ही आसान रेसिपी है फ्रेंड, बहुत ही कम समय में बन जाता है। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने डाल दिया मखाना जो रोस्ट करके रखा था ना, वही वाला मखाना बस। और अच्छा से ना इस तरीके से ना मिक्स करेंगे तो ये ना बहुत ही अच्छा लगता है। और ये देखिए मैंने मिक्स कर दिया। और तो अभी क्या करेंगे, तो इसमें ना थोड़ा सा दही निकाल कर रखेंगे। बस दही दही ही निकाल के एक जगह में रखेंगे, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, दो से तीन चम्मच इस तरीके से मखाना को हटा देंगे। बस इस तरीके से दही को निकाल के रखेंगे और ये ना बाद में यूज करेंगे। तो आप ना कंटिन्यू रहिए तो आपको पता चलेगा तो ये क्या करेंगे दही को। तो चलिए फ्रेंड्स, इसमें ना कुछ मसाला फिर से डालेंगे। तो ये देखिए रोस्टेड वाला जीरा पाउडर मैंने डाल दिया ऊपर से। और उसके बाद ना इसमें डालेंगे थोड़ा सा काला नमक, और काला नमक तो बहुत ही अच्छा लगता है रायता में। तो देखिए मैंने डाल दिया काला नमक अच्छा से। और उसके बाद ना इसमें थोड़ा सा अच्छा दिखने के लिए थोड़ा सा डालेंगे ऊपर से, देखिए कटा हुआ धनिया पत्ता, बस इस तरीके से डाल देंगे। और आपका पास ना फ्रेश पुदीना है तो आप इसमें कट करके डाल भी सकते हो, नहीं तो आप जो पुदीना का पाउडर भी थोड़ा सा डाल दीजिए ऊपर से। और मैंने नहीं डाला अभी। और उसके बाद ना ये देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डालेंगे बस। और जो दही निकाल कर रखा था ना, इस तरीके से ऊपर से डाल देंगे।
तो ये ले जाइए फ्रेंड्स, देखिए बन के रेडी हो चुका है हमारा makhana raita. तो ये देखिए देखने में जैसे खाने में ऐसे ही टेस्टी होता है फ्रेंड्स, और एकदम हेल्दी है। तो आप भी इस तरीका से हेल्दी तरीका से बना के खाइए, आप खाइए, आपका परिवार को भी इस तरीका से बना के खिलाइए, बहुत ही पसंद करेंगे सच में। और देखने में पूरा यमी टेम्पटिंग लग रहा है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, है ना फ्रेंड्स बहुत ही आसान। तो देखिए कितना इजी रेसिपी है फ्रेंड्स, बहुत ही कम समय में सिर्फ पाँच मिनट में ही बन जाएगी, बिना मेहनत में ही इतना टेस्टी और हेल्दी रेसिपी। तो मेरा रेसिपी आप लोगों को कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। और वीडियो को ना फुल वॉच करिए, स्किप बिल्कुल भी ना करें, छोटा वीडियो है। तो आज के लिए friends tata bye bye friends, जय जगन्नाथ, टेक केयर।